नमस्कार बोलते तारे आप देखने हैं आपके साथ मैं हूर सोना लिठाकुर राशिपल के द्वारा आप अपने आने वाले भविश्य के वारे में जान सकते हैं तो 22 फरवरी का दिन आपका कैसा रहने वाला है ये जानेंगे उसके पहले कि आपको पता है कि सनातन धर्व में हर मांगलिक कारे से पहले भगवान गनेश का आवाहन किया जाता है उनकी पूझा अर्चना की जाती है भगवान गनेश को सरप्रथम पूझे जाने का वर्दान प्राप्त है बुद्वार का दिन भगवान गनेश को समर्पित किया गया है बुद्धी विद्या के दाता अपने भक्तों के हर दुख को हर लेते हैं इसलिए उन्हें विग्न हर्ता भी कहा जाता है भगवान गनेश को हरारंग अत्यंत प्रिये है यदि किसी जातक की कुणली में बुद्धगर पीरित है तो बुद्वार के दिन किये जाने वाले उपायों को आप नौकरी वेबसाई या घर से जुड़ी किसी ही समस्या का समाधान कर सकते हैं इस दिन गनेश मंदिर में जाकर दुर्वा की 11 या फिर 21 गाट गनेश भगवान के चर्णों में अर्पित करे इस उपाय से आपको मन चाहा वर्दान प्राप्त होगा और साथ ही जल्ध ही शोफल की प्राप्ती होगी हरा रंग भगवान गनेश को अत्यन प्रिय है इसलिए यदि आप बुधवार के दिन हरे रंग के कपड़े पहनते है तो भगवान गनेश की वेशेश क्रिपा आपके उपर बनी रहेगी बुधवार के दिन हरी मूंग को अंकुरित करके पर्मशियों को दाना देने से भगवान गनेश और माता लक्षमी की क्रिपा आपके उपर हमेशा बनी रहेगी अब चले राशी फल के तरफ रुख करते हैं और शुरुआत करते हैं मेश राशी से कहीं यात्रा करने के योगे हैं लेकिन वे आसपास ही होंगे प्रेम जीवन में नया मोर आ सकता है जो आपको आनंदित करेगा अब चले मेश राशी वाले जात्कों का लखी नमबर कलर जान लेते हैं आपका लखी नमबर दो है लखी कलर आपका हरा है और आप बात करेंगे मेश के बाद ब्रिश राशी की वैवाहीक जीवन में कुछ अन्बन होगी और ज्यादा सोचेंगे तो परिनाम उलट होगे छातरों का मन रचनात मकता में ज्यादा लगेगा और आप व्रिष राशी वाले जातकों का लखी नंबर कलर जान लेते हैं अब बात करेंगे व्रिष के बाद मिथुन राशी की इंजिनेरिंग और सॉफ्ट वेर के छेतर में काम कर रहें लोगों को कुछ चुनोतियों का सामना करना पड़ेगा व्यपार में उच नीच की स्थिती बनी रहेगी मिथुन राशी वाले जातकों का लखी नंबर 9 है लखी कलर आपका सलेटी है और अब बात करते हैं लखी नंबर और कलर के बाद कर्क राशी की सिजूल के खर्चों से साबधान रहे क्योंकि इससे आपकी उपर व्रितिय तनाब हो सकता है परिवार को लेकर चुनता बनी रहेगी कर्क राशी वाले जातकों का लखी नंबर अकलर जान लेते हैं आपका लखी नंबर 7 है लखी कलर आपका केसरी है और अब बात करेंगे सिंग राशी की किसी कानूनी मामले में फसे हुए हैं तो सतकता बढ़ते और कोई ऐसा काम ना करे जो बाद में आपको परिशान में डाल दे अब सिंग राशी वाले जातकों का लखी नंबर अकलर जान लेते हैं आपका लखी नंबर 5 है लखी कलर आपका नीला है और अब बात करेंगे कन्या राशी की भगबान में ध्यान लगेगा और मन में श्वानती का अनुभव करेंगे अध्यात्मक की ओर से जुका बढ़ेगा छात्रों को किसी काम में समस्या हो सकती है कन्या राश्री वाले जात्कों का लखी नंबर अकरण जान लेते हैं आपका लखी नंबर 6 है लखी कलर आपका फीला है और आप बात करेंगे तुला राश्री की आगे की योजनाओं पर काम करेंगे और प्लैनिंग करने पर ज्यादा ध्यान रहेगा सभी के बीच आप सी प्रेम बढ़ेगा जॉब की तलाश में है तो हाथ में कुछ अच्छे ओफर आएंगे आप तुरा राशी वाले जातकों का लखी नमबर अकलर जान लेते हैं आपका लखी नमबर तीन है लखी कलर आपका गुलावी है और आप बात करेंगे ब्रिश्चक राशी की अच्छानक से धन लाव मिलने के संकेत है पैसा कहीं निवीश किया हुआ है तो उस ओर ध्यान बनाए रखे घर में किसी सदस्य की नौकरी भी लग सकती है विश्चक राशी वाले जातकों का लखी नमबर और कलर जान लेते हैं आपका लखी नमबर एक है लखी कलर आपका भूरा है लखी नमबर और कलर के बाद बात करेंगे धनू राशी की दुश्मन से चुनोती मिलेगी और आप कुछ हद तक उन्हें लेकर परिशान भी रहेंगे मन को शांत रखकर सोचे की उनसे कैसा निप्टा जाए धरूर राशी वाले जात्कों का लखी नमबर आठ है लखी कलर आपका ग्रे है धरूर राशी के बाद बात करेंगे मकर राशी की कुछ ऐसा काम करना होगा जो आप करना नहीं चाहते होंगे अंदर से उदासी चायड हैंगी लेकिन किसी से कह नहीं पाएंगे घर का महौल ठीक रहेगा मकर राशी वाले जात्कों का लखी नमबर आपका महरून है और अब बात करेंगे लखी नमबर आपका कलर के बाद कुमराशी की वैपारी है तो किसी के साथ जगरा हो सकता है जिस कारण बाजार में आपके नए शत्रू पैदा हो सकते हैं पार्टर्शिप में लाग मिलेगा कुमराशी वाले जात्कों का लखी नमबर आपका अस्मानी है और आप बात करेंगे अंतिम राशी मीन की प्रेम संबन के लिए अच्छा दिन नहीं है और किसी तीसरे व्यक्ति के द्वारा उतमें दरार डालने की कोशिश की जाएगी ऐसे में बचकर रहे और किसी की बातों में आने से बचें मीन राशी वाले जात्कों का लखी नमबर अकलर जान लेते हैं आपका लखी नमबर चार है लखी कलर आपका संत्री है बोलते तारे में फिलहाल इतना ही नमस्कार